सॉरी फॉर दर शेकी वीडियो फ्रेंट्स, आज मैं ट्राइपॉड लेके नहीं आपाई, क्योंकि सुबह सुबह अचानक मैंने देखा कबुतर हमारे हाँ अंडा दे दिया है गंबले में, मैं बालकनी में आये और आज चेरे चकित रहे गई क्योंकि नेचर को बहुत करीब से देखने का आज मुझे मौका मिला है, और ये कबुतर पहले भी आता था, बिलकुल नहीं डरता था, आज तो इसने अंडा ही दे दिया है, बीस दिन के बाद अंडे में से बच्चा निकलाया है, और ये बिलकुल ही पिंग कलर का है, इसके जो रोए हैं वो गोल्डेन कलर करके है और आखें इसकी बंद आए, इस्की चोँच खोलने की कोसिस की है, इसकी मॉम ने, और उसे दाना देती है उसमें, और इसके पापा भी आते हैं कभी-कभी मिलने, और वो देखिए कितनी जल्दी-जल्दी वो चेंज हो रहा है, उसकी आइस अभी भी बंद हैं, ल बिल्कुल एक बल के लिए भी नहीं छोड़ती है उसके पापा भी आते हैं और वो मेरी आवाज भी पहचानता है मैं जब भी आती हूं तो वो कबुतर जो है वो बिल्कुल एक्टिव हो जाता है क्योंकि मैं दाना लेके आती हूं और उससे खाने को मिलता है तो बहुत ही यह आवाज पहचानता है अब देखिए इसके आखे भी खुलाई है और इसकी मॉम इसे छोड़ के जाती है क्योंकि उसे भी लग गया है कि यहां पर कोई इससे हार नहीं पहुचाएगा इसके आखे बहुत ही काली है और मुझे लगता है कि दूप में रहने के कारण इसका ज और यह उडने लायक हो चुका है इसके आखे अपे भी काली है और इसके पैरो का कलर भी जो है वह भी ब्लैक है तो हम लोग ऐसे डिफ्रेंसियेट करते हैं इसका नाम हमने चुंगी लाल रखाया और अब इससे जाने का टाइम हो चुका है चुंगी लाल उडना सीख चुक